मूवी का कॉन्सेप्ट सुनने में फनी लगता है, जिसे आप एक बार चेकआउट करे बिना रह नहीं पाओगे। बाकी फिल्म इंस्पायर्ड ट्रू स्टोरी से, जो कि 1985 में हुई थी, यानी मूवी में जो कुछ भी देखने मिलता है वो असल में हुआ था। Cocaine Bear की एक कॉमेडी थ्रिलर फिल्म है जिसकी लेंथ लगभग डेढ़ घंटा है, यानी आपको इसे देखने के लिए एक अच्छा खासा टाइम देना होगा। तो क्या इसे टाइम देना सही भी रहेगा या नहीं, चलिए जानते हैं, क्योंकि फिल्म थिएटर में रिलीज हुई है पर सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में, जिसकी कहानी सेट है 1985 जॉर्जिया के एक जंगल में, जहाँ पर टूरिस्ट, क्रिमिनल, कॉप्स एक के बाद एक लोग मारे जाते हैं, वो भी एक बेयर के हाथों, जो कि अनजाने में कोकेन ले लेता है। कैसे, वो जानने के लिए आपको देखना होगा इस पूरी की पूरी फिल्म को, जिसकी कहानी जितनी फनी थी फिल्म भी उतनी फनी है, क्योंकि कई सारे सीन्स ऐसे थे जहां आप दिल खोलकर हंसने वाले हो। वहीं कई सारे सीन्स ऐसे भी थे जहां ये फिल्म हमें हंसाने की पूरी कोशिश करती है बट अनफॉर्चुनेटली नहीं कर पाती। और ऐसे कई सारे वीक पॉइंट्स हैं जो कि इस फिल्म को एक परफेक्ट और बेस्ट फिल्म बनने नहीं देते। बट हाँ, फिर भी मैं कहूँगा कि आप इस फिल्म को एक बार चेकआउट जरूर करें। क्यों तो आप उसकी बात करूँ तो कहानी सुनने में ही फनी लगती है, जिसे सुनकर ही आप हंसने लगोगे, जो कि कहीं ना कहीं फिल्म को भी पता था, या फिर कहूँ राइटर्स और डायरेक्टर को, क्योंकि उन्होंने जिस तरीके से इस पूरी की पूरी फिल्म को बनाया है वो कहीं ना कहीं फिल्म के साथ जस्टिस करता है, क्योंकि प्रेजेंटेशन अच्छी है पर हाँ ग्रेट नहीं, क्योंकि फिल्म के स्टार्ट के लगभग 30 से 40 मिनट तक आपको बेयर से जुड़ा कुछ भी देखने नहीं मिलेगा, जिसमें एक तरह से ये फिल्म कैरेक्टर्स, स्टोरी और अपने आप को इंट्रोड्यूस कराती है और एक तरह से सेटअप होती है। पर वहीं मैं बात करूँ उन सीन्स की जिन भी सीन्स में हमें बेयर देखने मिलता है, जो कि या फिर किसी को मार रहा होता है या फिर कुछ और कर रहा होता है, वो सीन्स बेस्ट थे, जिन सीन्स को मैंने बहुत इंजॉय किया, जिसका एक रीज़न है फिल्म का ब्रूटल होना, वायलेंस दिखाना, वो भी डार्क कॉमेडी के साथ, जो कि इस फिल्म को बहुत ही बढ़िया बनाता है। फिर भले से कुछ सीन्स में मर्डर और वायलेंस इतना अच्छे से ना दिखाया गया हो, पर जिन भी सीन्स में दिखाया गया है वहाँ ये फिल्म बिना डरे दिखाती है। वही बात करूँ एक्टर्स की, तो कई सारे एक्टर्स की परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया थी, खास करके डायलॉग डिलीवरी में, क्योंकि कई सारे सीन्स जहाँ पर कॉमेडी काम आती है उसका एक रीज़न है एक्टर्स की परफॉर्मेंस। वहीं के एक्टर्स को डेवलप और हमें उनसे कनेक्ट करने की ये फिल्म पूरी कोशिश करती है, जो कि नहीं होता। पर हाँ, कुछ कैरेक्टर्स ऐसे थे जो कि आपको पसंद आएंगे। वहीं कुछ के बीच की केमिस्ट्री काफ़ी बढ़िया थी और कुछ के डायलॉग्स और कुछ की एक्टिंग जो कि उन्हें शाइन होने का पूरा मौका देती है। बाकी फिल्म सेट है 1985 में, जिसका एहसास भी ये फिल्म अच्छे से कराती है कॉस्ट्यूम्स और लोकेशन के जरिए। और अब बात करते हैं और डिटेलिंग में इसके वीक पॉइंट्स की, तो फिल्म में कई सारी स्टोरी लाइन्स आपको देखने मिलेंगी, जिनमें से कुछ इंटरेस्टिंग थी, कुछ बिल्कुल भी नहीं। वहीं बेयर को लेकर सीजीआई भी कुछ जगहों पर काफ़ी बढ़िया था और कुछ जगहों पर बिल्कुल भी नहीं, पर फिर भी मैं तारीफ करूंगा क्योंकि सीजीआई छुपाने के लिए फिल्म रात का सहारा नहीं लेती, ये पूरी की पूरी फिल्म दिन में सेट है और दिन का ही वक्त दिखाती है। एक तरह से ये फिल्म जैसी है खुद को वैसे प्रेजेंट करती है, जिसका डायरेक्शन अच्छा था, बीजीएम अच्छा था, कॉमेडी अच्छी थी, जो कि कुछ जगहों पर डेफिनेटली काम आती है। तो ओवरऑल Cocaine Bear काफ़ी अच्छी खासी फिल्म है, जिसे आप एक बार चेकआउट डेफिनेटली कर सकते हो, जो कि आपका टाइम पास बहुत अच्छे से करा देगी, जिसे आप फैमिली के साथ भी देख सकते हो अगर आपको ब्रूटल मर्डर्स और वायलेंस से कोई भी दिक्कत नहीं है, जिसे मैं दूंगा थ्री एंड हाफ स्टार्स। बाकी अगर आपने देख ली तो मुझे कमेंट्स में बता देना कि आपको फिल्म कैसी लगी, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।